ये देखिए गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं वेज कोरमा, जिसके आगे आप नॉनवेज खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। प्रोटीन से भरा हुआ सोयाबीन का कोरमा। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बना है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए, हमने सोयाबीन की बरी ले ली है एक बाउल। तो गाइस इसको कहीं कहीं पर सोयाबीन की बरी बोलते हैं, कहीं कहीं इसे soya chunks बोलते हैं, कहीं कहीं न्यूट्रेला बोलते हैं। तो आपके यहाँ कमेंट करके बताइएगा कि इसे क्या बोलते हैं। तो ये देखिए, इसको हम अच्छे से एक बर्तन में डालकर, बड़े बर्तन में डालकर अच्छे से वॉश कर लेंगे। बिल्कुल भिगोना नहीं है इसको, सिर्फ वॉश करना, जिससे इसके ऊपर की डर्ट वगैरह सारी हट जाए, इम्प्योरिटी हट जाए। तो तीन से चार पानी में हमने इसको वॉश कर लिया है। और देखिए अब हमें इसका पानी बिल्कुल निकाल देना है, पानी नहीं रखना है। और अब हम इसके लिए दूसरी इंग्रेडिएंट लेंगे, जो कि लेंगे एक ग्लास दूध। ये देखिए, एक ग्लास दूध लेंगे और इस दूध में इसको हम बॉयल करेंगे। इस तरह से बनाएंगे गाइस, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी, क्रीमी आपकी सब्जी बनेगी। तो ये देखिए, इस तरह से हमने बॉयल करने के लिए रख दिया था, तो बॉयल हो गया अच्छे से। अब इसे हम बिल्कुल सॉफ्ट होने तक पका लेंगे और जो हमने एक गिलास दूध डाला है वो भी सब इसी में हो जाएगा पक्का। तो देखिए गाइस, हम तब तक मसाला तैयार कर लेते हैं जब तक हमारे वो बन रहे हैं। तो एक प्याज, दो टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक रेड मिर्च, उनको हम पीस लेंगे आपस में, लहसुन भी। तो इनको सबको हमने पीस कर पेस्ट बना लिया। और देखिए इधर हमारे तब तक बॉयल हो चुके हैं सोयाबीन के जंक्स। तो इसमें जो दूध ये बचा हुआ है इसको भी फेंकेंगे नहीं, इसको भी इस्तेमाल में लाएंगे। और ये सोयाबीन जो है ये हल्की ठंडी हो जाएगी, तब तक हम अपने आगे का प्रोसेस करते हैं, उसको ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए, कढ़ाई में डालेंगे पाँच से छः स्पून के करीब ऑयल। ये मस्टर्ड ऑयल है, आप जिस भी ऑयल में खाते हो आप डाल सकते हैं। हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, देखिए। और अब हम डालेंगे इसमें अपना पीसा हुआ पेस्ट, टमाटर, लहसुन, अदरक, प्याज का और हरी मिर्च का। तो ये देख सकते हैं, इसको हम अच्छे से अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि मसाले जितने अच्छे से फ्राई होंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। एक स्पून के करीब धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर और ये लाल मिर्च पाउडर, जो कि कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, क्योंकि मिर्च हमने पीस ली थी। तो आप अपने हिसाब से तीखा कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे छोटे नहीं तीखा खा पाते हैं, इसलिए हम इतना डालेंगे। तीन से चार पिंच हींग। अब इनको सारे मसालों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि मसाले अगर अच्छे फ्राई होंगे ना तभी टेस्ट अच्छे से निकल कर आएगा। और ये प्रोटीन से भरा हुआ भरी हुई है सब्ज़ी, क्योंकि आप सबको पता है soya chunks होते हैं वो प्रोटीन से भरे हुए होते हैं, इसलिए ये बहुत हेल्दी होते हैं। तो इन्हें भी अब हम करेंगे कोर्सली ग्राइंड, दरदरा कोर्सली पीसेंगे। ये देख सकते हैं, दरदरा पीस लेंगे इसको हम।
पल्स मोड पर पीसेंगे तो दरदरा हो जाएगा, पिस जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक बात और गाइस, इसमें आप प्याज लहसुन ये सब कट करके भी ऐड कर सकते हैं। हमने ग्राइंड करके डाले हुए हैं, आप लोग कट करके बारीक चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको फ्राई कर लेंगे आपस में ही अच्छे से चलाते हुए। ये देखिए गाइस, अच्छे से हम भून लेंगे। ये सब्ज़ी बनने में सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो देखिए जो पतीला हमारा दूध का था, इसमें लगभग लगभग हम एक कटोरी या एक बाउल पानी ऐड करेंगे, जो कि हम इस तरह से हिलाते हुए इसको अच्छे से दूध इसका सारा पानी में कर लेंगे। और इस दूध वाले पानी को फेंकेंगे नहीं, इसको हम डाल देंगे अपनी सब्ज़ी में, ये देख सकते हैं। और इससे क्या होगा ना, क्योंकि हमें सब्ज़ी ऐसी बनानी है कि बहुत ड्राई भी ना हो और बहुत ज़्यादा गीली भी ना हो। आप इसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा और फ्राई करेंगे, भूनेंगे। देखिए इसमें जो पानी हमने डाला है इसकी वजह से ये सोया सॉस, सोया जो है, soya chunks, ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, बहुत टेस्ट आएगा इनके अंदर, ठीक है। तो अब हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, ये देख सकते हैं। एक बात और गाइस, अब हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड करेंगे, एक स्पून के करीब। तो आप अपने हिसाब से इसे नमक एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसको चलाते हुए भून लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाला और हरी धनिया की पत्ती। ये देखिएगा, इसको पूड़ी, चपाती, नान, राइस किसी के साथ भी खाएं, बहुत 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 टेस्टी लगता है। तो ये देखिए गरम मसाला अपनी सब्जी के हिसाब से, जिस हिसाब से आप गरम मसाला खाते हो, क्योंकि कोई कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है। और ये देखिए हरी धनिया डालकर इसे सर्व करेंगे, बहुत यम्मी लगेगी खाने में ये सब्जी, एक बार बना करके देखिएगा। तो ये देखिएगा इसे हम सर्व कर रहे हैं, इतना यम्मी इतना टेस्टी लगता है कि देखने से ही मुंह में पानी आ रहा है। तो इतना टेस्टी इतना यम्मी है कि बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे और बच्चों के हेल्थ के लिए तो बहुत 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 अच्छा है। तो कोई सब्जी ना हो तो आप एक बार ये सब्जी बना करके ज़रूर ट्राई करें और अपनी एक्सपीरियंस हमें ज़रूर शेयर करें और हमें बताएं कि आपको कौन सी रेसिपी देखनी है। और हमारी रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.